असलालेकों एब्रिवान एन वेलकम बेक टू माई चैनल उमेड है आप सब खैरों आफिर से होंगे आज की मेरी इस वीडियो का टॉपिक है मसकारस जिनके बगर हमाई जो मेकप लोक है वो इनकम्प्लीट नजर आती है मेरे पास यहां पे कुछ ब्रेंडिट मसकारस भी हैं और कुछ लोकल भी जिनके बारे में मैं अपना रिव्यू वन बाई वन शेयर करूँगी तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो तो सबसे पहले बात करते हैं एसंस के एक्स्ट्रीम क्रेजी वोलिम मसकारा की अगर आप ब्रेंड कॉंशिंस हैं और ब्रेंडी चीज़े ही बाई करना चाते हैं उसके साथ आप चाते हैं कि आपको रिजनेबर प्राइसिस में भी अवेलिबल हो तो एसंस वो एक वाहिद ब्रेंड हैं जिसके जो मेकर प्रोड़क्ट्स हैं उनकी क्वालिटी और नहीं है इसका जो ब्रॉश है ये आपकी लेशिस को लैंफनेंग करता है और आपकी लेशिस के बोटम से टिप तक प्रोड़क्ट को एजी अपलाइबी हो जाता है तो बैसी के एक लैंफ प्रोड़क्टी अन्क्रियस कर देता है और इसका जो एक माइनस पॉंट है कि ये otherwise यह एक बहुत ही बेस्ट मसकारा है जो के मेरा most favorite है और branded होने के साथ सब बहुत budget friendly है तो I'm sure आप इसको एक दफ़र ज़रूर ट्राइ करें जो next मसकारा मेरे पास वो भी essence का ही मसकारा है और यह है get big lashes volume boost मसकारा इसका जो सबसे अच्छा पॉइंट यह है कि यह एक waterproof मसकारा है smudge proof है इस bottle में भी आपको 12 ml का product मिलता है और इसके applicator brush की जो image है वो भी इसके उपर mention है इसका जो applicator brush है वो दिखने में कुछ ऐसा है और जो इस तरह के brushes के मसकारा होते हैं वो आपकी volume को boost करने के साथ उनको lengthening भी परवाइड करते हैं तो basically यह 3 in 1 मसकारा है जो आपकी lashes को volume भी परवाइड करता है lengthening भी परवाइड करता है और waterproof भी है और जो चीज़े waterproof होती है उनको remove करने का भी एक proper way होता है ऐसा नहीं कि आप waterproof जीज़ों को खाली पानी के साथ remove करना start कर दे पहले आप उनको make-up remover से remove करें और then plain water से wash out करें जो ठर्ड मसकारा है मेरे पास वो भी essence का ही है get big lashes volume boost mascara means के यह आपकी lashes की volume को increase करता है clump free means के यह आपकी lashes को एक दूसरे के साथ sticky नहीं होने देता और जिसका applicator brush है उसके image पी इसके ओपर mention है जितनी qualities इसके ओपर mention है यह mascara on qualities के according बिल्कुल भी काम नहीं करता so I am not happy with this mascara because as compared to these two इस mascara की performance उस level की नहीं है जितनी के in की है यह दोनो mascaras outstanding है और I don't know इस mascara के साथ क्या issue है because मैंने यह तीनों सेम website से buy किये थे so I don't know यह original है फेक है यह इसके साथ क्या मसले है कि इसकी performance कुछ इतनी खास नहीं है so इसको buy करना ना buy करना बिल्कुल आपकी मर्ज़ी है क्योंकि मेरे लिए इस पर लगाना ना लगाना एक बड़ापर है जो next है मेरे पास वो है कैरिट का mega lashes express volume mascara जो के blue mascara है जसके आजकर colorful mascara जो है वो trending में है और लोग पसंद कर रहे है lashes को colorful करना तो मैंने भी blue color का mascara buy किया इसको try किया तो मुझे ये कुछ खास पसंद नहीं है because जो lashes है वो black color में ही अच्छे लगती है अगर आप उनको colorful कर लेते हैं तो आपका जो eye makeup है वो over हो जाता है और आप एक अलग ही मखलूक नज़र आते है तो basically mascara black ही अच्छे है लेकिन अगर आप फिर भी buy करना चाते है तो blue एक वो color है जिसको आप लगा सकते है as compared to red, purple, pink वो बहुत ही अजीब लगेगा तो अगर आप ये mascara apply करते है तो अपनी lashes को blue color में enhance करने के लिए जरूरी है कि आप eyeliner भी blue color का लगाए पिर ये आपका जो blue mascara है वो prominent होगा अगर आप eyeliner black color का लगाते है तो कुछ खास फरक नहीं आएगा आपकी lashes पर दिखने में पता ही नहीं चलेगा कि आपने blue color का mascara लगाए तो इस mascara को enhance करने के लिए जरूरी है कि आपका eyeliner भी blue color का हो next है मेरे पास million pollen का mascara जो कि मैंने local market से buy किया था और इस mascara को buy करने के सिफ एक वज़ा कि वो थी इसकी packing because मुझे इसकी packing बहुत ही अच्छी लगी बहुत ही attractive थी तो मैंने ये mascara buy कर लिया मुझे बिल्कुल idea नहीं था कि ये कैसा होगा लेकिन जब मैंने इसको use किया तो I'm so happy कि ये mascara reasonable price के साथ साथ इसके जो performance है वो भी काफी अच्छी है तो इसके उपर mention है कि ये 4 in 1 है means कि ये जो mascara ये आपकी lashes को length भी provide करता है उसके volume को भी increase करता है waterproof भी है and with fiber means कि इसके brush के उपर चोटे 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 fibers हैं जो आपकी original lashes के साथ attach होके आपकी lashes को long कर देते है basically ये mascara आपकी lower lashes के लिए बहुत ही useful है as compared to upper lashes हमाई जो lower lashes होती है उनकी growth भी अतनी जादा नहीं होती length भी small होती है और उसमें काफी gap भी होता है तो जब आप ये mascara आपनी lower lashes पे apply करते हैं तो ये आपकी lashes के gap को fill भी कर देता है और जो fiber है आपकी original lashes के साथ मिलके उसकी length को increase भी कर देता है और इसका जो applicator है वो बहुत ही flexible है means के इसकी मदल से आप easily अपनी lashes को curl भी कर सकते हैं तो लास्ट में है में इपास kiss beauty का mascara और इसको buy करने के भी वज़ा इसकी packaging थी जो के बहुत ही attractive थी मुझे काफी cute लगा तो मैंने buy कर लिया तो basically ये एक average mascara है जो आपकी lashes को volume provide करता है आप इसको daily basis पे use कर सकते हैं ये waterproof तो बिल्कुल भी नहीं है और आपकी जो lashes है उसको उसकी length को भी increase नहीं करता लेकिन आप इसको daily basis पे use कर सकते हैं और I think एक अच्छा mascara है जो कि आपको reasonable price में available है तो let's give it a try तो ये थे मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ अपने mascara's के collection शेयर की और one by one इनका review भी किया तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लोगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सबस्क्राइब कर दे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तब के लिए रखिए अपना अड़े सारा ख्याल अल्लहाफेज